एक प्रश्न आपके मंच पर मैं भी उठा रहा हूं और प्रश्न मेरा है, लेकिन उसके साथ पूरे देश की भावनाएं जुड़ी हुई है। आप भी अक्सर सोचते होंगे, हैरत में पड़ते होंगे कि आखिर हमारा देश पिछड़ा क्यों रह गया। आजादी के इतने दशकों के बाद ये कसक आपके मन में भी होगी कि हम क्यों पीछे रह गए। हमारे पास विशाल उपजाऊ भूमि है, हमारे नौजवान बहुत प्रतिभाशाली और मेहनती भी हैं, हमारे पास प्राकृतिक संसाधनों की कभी कोई कमी नहीं रही। इतना सब कुछ होने के बावजूद हमारा देश आगे क्यों नहीं बढ़ पाया? क्या कारण है कि छोटे-छोटे देश भी, जिनकी संख्या बहुत कम है, जिनके पास प्राकृतिक संपदा भी लगभग न के बराबर है, ऐसे देश भी बहुत कम समय में हमसे आगे निकल गए। ये हमारे देशवासियों की क्षमता है कि हमारा चंद्रयान चांद तक पहुंच गया। हमने बहुत कम लागत में मंगल मिशन जैसा महायज्ञ पूरा किया। लेकिन क्या कारण है कि इस देश के करोड़ों लोगों के गांव तक सड़क भी नहीं पहुंची? साथियों, भारतवासियों के इनोवेशन से दुनिया जगमगा रही है, लेकिन क्या कारण रहा है कि करोड़ों भारतीयों को बिजली भी नहीं मिल पाती थी? आखिर हमारे देश के लोग छह दशक से ज्यादा समय तक बुनियादी सुविधाओं के लिए भी क्यों तरसते रहे? बड़े-बड़े लोग सत्ता में आए, बड़े-बड़े सरनेम वाले लोग भी सत्ता में आए और चले भी गए, लेकिन दशकों तक जो लोग छोटी-छोटी समस्याओं से जूझ रहे थे, उनकी समस्याओं का समाधान नहीं हो सका। साथियों, मंजिलों की कमी नहीं थी, कमी नीयत की थी, पैसों की कमी नहीं थी, Passion की कमी थी, सॉल्यूशंस की कमी नहीं थी, संवेदना की कमी थी, सामर्थ्य की कमी नहीं थी, कमी थी कार्य संस्कृति की। बहुत आसानी से कुछ लोग कबीरदास जी के उस देह को बिगाड़ करके मजाक बना देते हैं, जिसमें उन्होंने कहा था, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। लेकिन सोचिए, अगर ये भाव हमारी कार्य संस्कृति में दशकों पहले आ गया होता तो आज देश की तस्वीर क्या होती। साथियों, हाल ही में मैंने एलिफेंटा तक अंडर वाटर केबल्स के जरिए बिजली पहुंचाने का एक वीडियो बहुत वायरल हो रहा था, मेरी भी नजर पड़ी। उम्मीद है आपने भी देखा होगा। कल्पना कीजिए, मुंबई से थोड़ी ही दूरी पर बसे लोगों को कैसा लगता होगा जब वो खुद अंधेरे में रात दिन गुजारते हुए मुंबई की चकाचौंध को देखते होंगे। उस अंधेरे में सत्तर साल गुजार देने की कल्पना करके देखिए। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे एक व्यक्ति ने पत्र लिख करके धन्यवाद दिया। उसने पत्र इसलिए लिखा क्योंकि मेघालय पहली बार ट्रेन से जुड़ गया है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि हमारे सत्ता में आने से पहले मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा भारत के रेल मैप में नहीं थे? सोचिए, इसने किस तरह इन राज्यों के लोगों की जिंदगी पर असर डाला होगा।